हेलो स्टूडेंट, कैसे आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं ICAR ug 2022, जिसमें आपका पीजी एंड पीएचडी की हम इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही आपका रैंक कार्ड सभी स्टूडेंट्स का रिलीज कर दिया है, चाहे आप यूजी से हैं, चाहे आप पीजी से हैं, चाहे आप पीएचडी से, सबका आपका रैंक कार्ड है वो आपकी official site I C R exam dot net पे रिलीज कर दिया गया है। तो जिन स्टूडेंट्स ने चेक नहीं किया वो जल्दी से जाके चेकआउट कर लीजिए। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपका मिनिमम आगे के प्रोसेस क्या रहेंगे। जैसे सभी ने स्कोर कार्ड देख, अपना रैंक कार्ड देख लिया होगा, तो अब आगे की प्रोसेस आपकी क्या रहेंगी, ठीक है। मिनिमम आपको कितने रैंक पे इस बार जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्या बेनिफिट इस बार होने वाला है, आपका टोटल सीट कितना है, टोटल Fees आपका किस कॉलेज में कितना लगने वाला है, जितना भी आपका आईसीआर का ए टू जेड प्रोसेस है वो आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम डिस्कस कर स्टार्ट करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स हमारे इस चैनल पे पहली बार आया या वीडियो को पहली बार देख रहा है तो वीडियो को लाइक एंड डियर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ myself Rajesh Kumar, doctor Rajendra Prasad central agriculture student. तो यहाँ पे आपको ICAR ug PG PhD के बारे में अभी सभी अपडेट्स है वो आपको मिलेंगी, ठीक है। साथ ही साथ अपने डाउट जो है वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम हर एक स्टूडेंट्स के कमेंट्स के रिप्लाई जरूर देंगे, लेकिन चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं आज इस वीडियो में हम क्या-क्या बात करेंगे। सबसे पहले हम counslling process की बात करेंगे कि अब आपको आगे क्या प्रोसेस रहेंगी, ठीक है, उसकी हम बात करेंगे। उसके बाद में आपका SAFE RANK 2022 में कितना रहेगा, कितनी रैंक तक जो है आपको इस बार है वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए, ताकि आपका आईसीआर के first round, second round, third round, आपका mop up round and college level counselling किसी न किसी राउंड्स में आपको जो है सीट अलॉटमेंट हो जाए, आपका एक साल बर्बाद होने से बच जाए, ठीक है। तो वो भी हम यहाँ पे आपका डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन से लगने वाले हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स ज़्यादातर आपका जब सीट अलॉटमेंट हो जाता है तो डॉक्यूमेंट्स काफ़ी गलतियां डॉक्यूमेंट्स में करते हैं, डॉक्यूमेंट्स सही तरीके से नहीं बनवाते हैं, उनकी उसी के कारण उसका जो है एडमिशन कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है आज का मेन टॉपिक रहेगा कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स यदि किसी के पास नहीं है तो जल्दी से जाके वो बनवाना होगा, ठीक है। टोटल आपका seat matrix कितना रहेगा, आपका जितने भी आपके आईसीआर कॉलेजेस हैं, आपको पता होगा कि इस बार जो सीट अलॉटमेंट है वो पहले पंद्रह परसेंट पे होता था, इस ईयर आपका बीस परसेंट पे हो रहा था, पाँच परसेंट आपका बेनिफिट होगा सभी में, चाहे आप पीजी की बात करो तो बीस से पच्चीस हो गया है, इसी तरह सब में सीट इंक्रीज हो गया है, ठीक है। टोटल सीट की बात करेंगे, उसके बाद आपका Fees स्ट्रक्चर क्या होगा, सभी कॉलेजेस की जो भी टॉप कॉलेज है, चाहे जो लोअर कॉलेज है, जितना भी आपका आईसीआर के रैंक के अकॉर्डिंग किस कॉलेज की पीजी, पीएचडी एंड जेआरएफ सभी कॉलेज की, यूजी की भी सभी कोर्सेज की एंड सभी कॉलेजेस की हम बात करेंगे कि कितना आपका जो है Fees रहने वाला है, ठीक है। सबकी हम बात करेंगे तो इस वीडियो में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो लास्ट तक वीडियो के बने रहिए। साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स हमारी टीम से यदि काउंसलिंग करवाना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर यहाँ पे नंबर दिख रहे होंगे या ये इस नंबर पर आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा टीम आपको जल्द रिस्पॉन्स देके आपका डाउट्स एंड counslling process है वो सारा हमारी टीम करके देगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। सबसे बात करेंगे पहले काउंसलिंग का। तो काउंसलिंग की जो आपका प्रोसेस रहेगा वो आपकी official site I C R exam dot net पे चलने वाला है, ठीक है।
ये आपका ऑफिशियल साइट आपको याद रखना है, नहीं कि आपको आईसीआर का वो जो पहले आपका वहाँ पे स्कोर कार्ड हुआ था उस पर नहीं चलेगा। ICAR exam dot net पे आपका जो है counslling process चलने वाला है। सबसे पहला स्टेप होगा आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसका आपका Fees है वो पाँच सौ रुपये रहेगा, ठीक है। उसमें चाहे आप जनरल कैटेगरी से हैं, चाहे ओबीसी से हैं, चाहे एससी से हैं, एसटी से हैं, सब सबका आपका फाइव हंड्रेड लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद आपको आईडी क्रिएट क्रिएट करना होगा, आईडी आपका बन जाएगा। उसके बाद में सबसे मेन जो होता है आपका choice filling होता है, ठीक है। Choice filling में एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, बहुत से स्टूडेंट्स जो करते हैं कि लास्ट ईयर का डाटा देखेंगे, लास्ट ईयर की seat matrix देख, लास्ट ईयर की जो है प्रेफरेंस देखेंगे, काफ़ी स्टूडेंट्स ने या किसी के दोस्त ने प्रेफरेंस किए तो वही प्रेफरेंस देख देंगे। तो एक चीज़ का इस बार ध्यान रखना है कि सीट इंक्रीज हो चुका है, नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट 1.16 है थे लास्ट ईयर, इस साल इकसठ हज़ार ही है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप दिमाग में रखें, यदि आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप लॉस कर लोगे, जो कॉलेज आपको अच्छा कॉलेज मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो पूरा इन्फॉर्मेशन लेके ही आप counslling process करें, ठीक है। उसके बाद में आपका जो Choice filling हो जाएगा, लॉक हो जाएंगी, ठीक है। लॉक होने के बाद आपका राउंड्स चलेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड आपका यहाँ पे काउंसलिंग एक बार ही होगा, एक बार ही रजिस्ट्रेशन होगा, जिसका चार्ज आपका रजिस्ट्रेशन चार्ज 500 रहेगा, ठीक है। इसमें आप फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड में इसमें आप एक बार ही Choice filling कर सकते हैं, इसमें सीट अलॉटमेंट होगी। यदि आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हो जाती है तो आप उसे मान लो कि हॉर्टिकल्चर आपको अलॉट हुआ, लेकिन आपको बीएससी एग्रीकल्चर चाहिए, बीएससी एग्रीकल्चर चाहिए तो आपकी Choice filling यदि अच्छी होगी तो आप उसे अपग्रेड कर सकते हैं। सेकंड राउंड में आने के बाद भी यदि अलॉट नहीं होती है थर्ड राउंड में आप अपग्रेड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपग्रेड का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद में आप मॉपअप राउंड में पार्ट, यदि आपको सीट अलॉटमेंट हो जाती है तो आप मॉपअप राउंड में नहीं पार्टिसिपेट कर सकते, ठीक है। मॉपअप राउंड का कोई भी Fees नहीं होगा यदि आपने पहले रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तो यहाँ पे फिर से आपका choice filling, fresh choice filling होगा, तो इसे फिर से आपको पार्टिसिपेट करना होगा यदि जिनको सीट अलॉटमेंट नहीं हुई है, ठीक है। उसके बाद में भी कुछ College Level counselling होती है जहाँ पे सीट विकेट होती है, वो कॉलेजेस करवाती है, ऑफलाइन होता है, ऑनलाइन होता है, वो प्रोसेस हम आगे आपको बताते रहेंगे। उसके बाद में आपको सीट अलॉटमेंट आता है, आपके पास अलॉटमेंट लेटर आएगा। अलॉटमेंट लेटर आने के बाद आपको ऑनलाइन ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करना होगा, ठीक है। जैसे सीट अलॉटमेंट होती है उसके बाद भी आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करना होगा, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे। उसके बाद में ऑफलाइन आपकी रिपोर्टिंग की जाएगी सभी स्टूडेंट्स की, चाहे आप फर्स्ट राउंड में सिलेक्ट हुए हो, चाहे सेकंड राउंड में सिलेक्ट हुए, चाहे थर्ड राउंड में, चाहे आप मॉपअप राउंड में, ठीक है, या चाहे आप College Level counselling में सिलेक्ट हुए, सबका रिपोर्टिंग एक साथ होगा, सबकी क्लासेस एक साथ स्टार्ट होगी। तो जिनको फर्स्ट राउंड मिल जाएगा तो उनको वेट करना होगा लास्ट राउंड तक कंप्लीट होने, सबको एक साथ ही कॉलेज बुलाया जाएगा। तो ये भी आपको क्लियर हो चुका होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सेफ, SAFE RANK क्या होगी, ठीक है, कितना स्कोर मिनिमम आपका करना चाहिए, कि कितना रैंक आपका होना चाहिए जिससे कि आप ICAR counselling में पार्टिसिपेट कर सके। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि आपको कितने रैंक तक कोर्स का कोर्स मिल जाएगा, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। चैनल को एक बार चेकआउट कर लीजिए, सब वीडियो इसमें उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। हमने बात की है वहाँ पे एबीसी की भी, पीसीए की भी, पीसीबी की भी और पीसीएम की भी, ठीक है। कोर्स वाइज हमने कट ऑफ वहाँ पे बताया, तो एक बार उसको भी आप चेकआउट कर लीजिए। आपको इस साल बेनिफिट क्या होने वाला है सबसे पहले ये देख लीजिए, दिमाग में इस चीज़ों को आप रख लीजिए, जो भी पेरेंट्स देख रहे हैं, चाहे वो चाहे स्टूडेंट हो। सबसे पहले बेनिफिट आपको क्या होने वाला है, इस बार न्यू कॉलेजेस भी ऐड हुई। I R की हम बात करें तो इस बार पिछली बार उसमें बी एस सी नहीं था, इस बार इस पर कोर्स इंक्रीज हुआ तो दो सौ तीन सौ सीट वहाँ पर इंक्रीज हुई है, ठीक है। टोटल स्टूडेंट की हम बात करें तो लास्ट ईयर 1.16 स्टूडेंट थे, ठीक है। तो इस साल है वो सिक्सटी वन थाउजेंड ही है। टोटल लास्ट ईयर पंद्रह परसेंट सीटों पे था। स्टेट की जो यूनिवर्सिटीज़ है उसमें पंद्रह परसेंट सीट पे ही आपका एडमिशन लेती थी, लेकिन इस साल जो है वो बीस परसेंट सीटों पे एडमिशन लेगी, जो कि आईसीआर का रूल है, उसको फॉलो करना ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करें सेफ स्कोर की, तो सेफ स्कोर क्या है इसकी हम एक बार यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन देंगे आपको। यदि आपका 45 या 50 के अप्रोक्स है, पीसीबी या पीसीएम से हो तो ज़रूर काउंसलिंग में जाइए, क्योंकि आपका ज़्यादा चार्जेस नहीं लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपका 1000 चार्ज लग जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगी तो आपको एक साल बर्बाद होने से बच जाएगा, या आप एक साल एडमिशन लेके वहाँ भी आप नीट की या कहीं और प्रिपरेशन कर सकते हो। तो एडमिशन ज़रूर लें ताकि आपका एक साल बच जाए, ठीक है। ओबीसी है तो 55 60 परसेंटाइल तक है तो ज़रूर आप जाइए, क्योंकि College Level काउंसलिंग या ओपन राउंड या सीट जो भी आपका होता है वेकेंट सीट पे होता है तो कहीं ना कहीं सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। एस सी एस टी से हो तो फोर्टी फोर्टी फाइव से। पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में आपके जितने भी परसेंटाइल है तो आप जितने भी रैंक आपकी पार्टिसिपेट कर लीजिए, ओके। ये आपको समझ में आ गया। अब एक बार हम लास्ट ईयर का हम आपको डाटा दिखाते हैं, जिन्होंने मेरे पेड काउंसलिंग किया था, जिन्होंने जिनका मैंने अपना खुद से मेरी टीम ने अपनी काउंसलिंग किया था, उनका हमें एक बार दिखाते हैं। S C category allotment letter सभी स्टूडेंट्स के हमारे पास है, रैंक भी। तो ये किसी स्टूडेंट्स का लास्ट ईयर है जिनकी कैटेगरी रैंक बात करें, जहाँ पे देख सकते हो 2021 का ये उनका रैंक कार्ड है, ठीक है। 2021 का इनका रैंक कार्ड है, इस पर आपको 1400 इनका कैटेगरी रैंक था 1401 और इनका जो आपका रैंक था ऑल इंडिया रैंक था उनका तेईस हज़ार चार सौ बावन चार सौ बावन रैंक था। तो उन्होंने पर्सनल काउंसलिंग सजेस्ट किया, तो हमारी टीम ने इनको अच्छी कॉलेज, ठीक है, परफेक्ट choice filling करने के बाद इनको सीट जो अलॉटमेंट हुई, ठीक है, तो इनको फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में ही सीट अलॉटमेंट हो गया। तो चलिए इनका सीट अलॉटमेंट एक बार दिखा देते हैं आपको। ये उनका सीट अलॉटमेंट है, देखो यहाँ पे डेट देख सकते हो जब उनका सीट अलॉटमेंट हुआ था बाईस दो बारह दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो इनको अलॉटमेंट सीट उनको कोर्स अलॉट हुआ था बी एस सी हॉर्टिकल्चर, जिनका तेईस हज़ार जो रैंक था, जो कैटेगरी रैंक 1400 के लगभग था। तो इस बार लास्ट ईयर इतना तेईस चौबीस हज़ार तक हॉर्टिकल्चर अलॉट हुआ था, वो भी एससी कैटेगरी में। तो आप मान सकते हो कि आईसीआर में सिलेक्शन लेने के लिए इस बार फोर्टी थाउजेंड तक भी सीट पे रैंक अलॉटमेंट हो सकती है। काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे थे कमेंट्स में, मैंने देखा उनका कि बिना डाटा के आप प्रूफ देते हो, ठीक है। तो भाई इस मैं तीन चार साल से काम कर रहा हूँ इस चीज़ में, हर साल मैं ही काउंसलिंग करता हूँ, काफ़ी स्टूडेंट्स का करता हूँ, तो मुझे इस सब चीज़ का आइडिया है। हर कॉलेज के बारे में एकदम परफेक्ट आइडिया कि कौन सी कॉलेज कौन सा कोर्स कराती है, कितना seat matrix है, कितना उनमें कितनी रैंक तक एडमिशन होता है, कौन कौन सी कॉलेज जो है College Level काउंसलिंग कराती है, कौन सी कॉलेज में लास्ट में सीट वेकेंट रहता है, तो सब आइडिया होता है। आप ट्वेल्थ पास हो, आपको कोई नॉलेज नहीं है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट मत कीजिएगा फालतू के, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनको आ, जो अलॉट हुई है वो बंदा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सॉरी उनको जो है ये यूनिवर्सिटी अलॉट हुई है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो एससी कैटेगरी से है, उनको सेकंड राउंड में इनको सीट अलॉटमेंट हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उनका तेईस हज़ार रैंक था ऑल इंडिया और चौदह सौ एक कैटेगरी इनका रैंक था, तो इनको सीट अलॉटमेंट हो गया, काफ़ी खुश है, ठीक है। तो आप यदि पेड काउंसलिंग हमारा टीम से ज्वाइन करना चाहते हो तो इस पर स्क्रीन पर नंबर चल रहा होगा, तो वहाँ से आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। पूरा process A to Z process हमारी टीम के द्वारा किया जाएगा जब तक आपको सीट अलॉटमेंट नहीं होगा सारी, और उसके बाद आपको personal ग्रुप भी मिलेगा जिसमें आपकी सारी डाउट दूर की जाएगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को लेके कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने होंगे। तो चलिए एक बार हम डॉक्यूमेंट्स को भी देख लेते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स की हम बात करें तो डॉक्यूमेंट्स आपका यहाँ पे जो हम सारे बता रहे हैं, ठीक है, ये डॉक्यूमेंट्स तो आपके पास होने ही चाहिए, जिसमें कौन-कौन से है, प्रूफ आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, यदि वो नहीं है तो आपका टेंथ का मार्कशीट मार्कशीट होना चाहिए, ठीक है। उसके साथ आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, टीसी आपके साथ होना चाहिए, माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ ही आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है वो भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए और आपका जो है कैरेक्टर कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। कैटेगरी सर्टिफिकेट में आपका छः मंथ से पुराना नहीं होना चाहिए, छः मंथ से आपका ओल्ड नहीं होना चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान में रखिए, ठीक है। और यहाँ पे एस सी एस टी का सेंट्रल और दोनों, ठीक है, स्टेट देख सकते हो यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा, जो कि central government and state government दोनों को आपके पास यदि अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, S C S T U P O B C, ठीक है, एन सी एल, ठीक है, और ई डब्ल्यू एस, सबका आपका कैटेगरी होना चाहिए, जो कि स्टेट एंड सेंट्रल दोनों होना चाहिए। मेडिकल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और उसके साथ ही साथ आपको जो टी सी वगैरह हो गया, माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, अलॉटमेंट लेटर आपको बाद में काउंसलिंग के टाइम पे मिल जाएगा, ठीक है। और आपका कंफर्मेशन पेज होना चाहिए और उसके साथ ही आपका जो एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने ही चाहिए, ठीक है। एक बार हम फिर से अलग से वीडियो बना देंगे डॉक्यूमेंट्स पे, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और सारी प्रोसेस हमारे personal ग्रुप में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आगे की प्रोसेस जो है डॉक्यूमेंट्स को लेके वो आपको समझ में आ गई होगी। वही हम बात करें कॉलेज वाइज जो है आपका Fees स्ट्रक्चर कितना होगा, ठीक है, कितना Fees आपका लगने वाला है। सबसे पहले हम बता देते हैं कि आपका हॉस्टल जो चार्ज रहेगा वो हॉस्टल आपको फ्री मिलता है, आपका चार्ज लगता है वो आपका ट्यूशन Fees, ठीक है, उसके साथ आपको Fees लगता है वो आपका मेस मतलब खाने का पैसा लगता है, ठीक है। तो कौन सी कॉलेज में कितना, चाहे आप यूजी के स्टूडेंट हो, चाहे आप पीजी के स्टूडेंट हो, पीएचडी के हो, जेआरएफ के हो, तो सबका मैंने ये पीडीएफ अवेलेबल करवा दिया है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, हमारे personal जो आपके काउंसलिंग के स्टूडेंट उनके ग्रुप में भी, और जो हमारे ग्रुप में है, ठीक है, WhatsApp ग्रुप में, जिसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप भी ज्वाइन हो सकते हो। तो उसमें आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। तो सबका मैंने पूरा लिस्ट यहाँ पे दिखा रखा है। यहाँ पे आपको कोर्स दिख जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपको कोर्स, कॉलेज और कितना उसका Fees है पर सेमेस्टर वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, ठीक है। सबका मैंने सभी कॉलेज का दिया, तो एक बार आप जरूर देख लीजिएगा कि कौन से कोर्स का कितना जो है Fees रहेगा, ठीक है। तो देख ले सकते हो कि सारा यहाँ पे हमने डाटा दिया है, ओके। चाहे आप पीजी के स्टूडेंट हो तो पीजी के स्टूडेंट 2021 का Fees हमने पीडीएफ डाल दिया है, ओके। और वही बात करें हम पीएचडी की, तो पीएचडी का भी हमने यहाँ पे डाल रखा है। तो सारे स्टूडेंट पीएचडी के, यूजी के जितने भी हैं सब अपने seat matrix के अकॉर्डिंग और Fees भी देख सकते हैं कि कितना Fees यहाँ पे है, ठीक है। तो सबका डाटा मैंने अपने टेलीग्राम पे, अपने WhatsApp group पे और personal ग्रुप पे शेयर कर दिया गया है, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, लिंक सबका आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो यहाँ पे पीएचडी का भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया गया है, ओके। तो यहाँ पे seat matrix को हम बात करें तो अब यहाँ पे देख सकते हो 2021 में आपका 15 परसेंट सीट पे आपको अलॉटमेंट हुआ था, लेकिन इस साल 2022 में 20 परसेंट सीट पे अलॉटमेंट होगा। काफ़ी कॉलेजेस में आईआरआई में सीट भी इंक्रीज हुआ है, नया कोर्सेज ऐड हुआ तो वहाँ पे भी सीट इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो ये जो डाटा है वो पंद्रह परसेंट सीटों पर है, तो सब में आप मान सकते हो कि दो सौ से तीन सौ आपका सीट इंक्रीज होगा। सभी स्टेट यूनिवर्सिटी में पाँच परसेंट सीट है वो इंक्रीज होगा, ठीक है। तो ये भी आपको यदि आपको आइडिया लेना हो कि कौन सी कॉलेज में बी एस एग्रीकल्चर कौन कौन सी कॉलेज में होगा, कितना कितना उसका सीट अवेलेबल है कैटेगरी वाइज, यहाँ पे मैंने ये सारी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम personal ग्रुप और WhatsApp group पे मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप जाके चेकआउट कर लीजिए, ओके। और यदि नहीं अवेलेबल होता है तो आप कमेंट बॉक्स में भी हमसे मंगवा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल सीट यहाँ पे दिखाया गया है, लेकिन इस बार तीन हज़ार चार हज़ार के अप्रोक्स सीट होगा, जिसमें ये मान सकते हो कि आपका फाइव हंड्रेड के अप्रोक्स सीट इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। दोनों पीडीएफ आपको जो है हमारे टेलीग्राम पे, हमारे WhatsApp group, हमारे जो personal ग्रुप है उसमें आपको मिल जाएगा। तो I think ये आपको सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि किसी स्टूडेंट्स को कोई डाउट है, कोई confusion है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यदि चैनल पे नए हो तो न्यू चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि personal काउंसलिंग में ऐड होना चाहते हैं तो आपको इस स्क्रीन पे नंबर दिख रहा होगा, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना जरूर नहीं भूलें, काफ़ी मेहनत लगता है वीडियोस बनाने के लिए। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।